अगर बच्चे के हक के लिए अगर सरकार नहीं आएगी, बच्चे के हक के लिए अगर सपोर्ट नहीं देगी, तो भैया हम बता रहे हमारा भी system है महाकाल के आशीर्वाद से, दिखा देंगे, तांडव कर देंगे एकदम जो है।
बिल्कुल बिल्कुल।
दो लाख वैकेंसी वो इतनी जिद में बोलते हैं, ऐसे लगता है बहुत बड़ा सच है कि कल ही तो इन्होंने दिए हैं, पर वो उसमें ये नहीं लिखते, वो ये लिखते हैं 2023 में हमने दो लाख वैकेंसी दी, पर वो ये क्यों नहीं लिखते 2023 में जो दी है वो 2019 में निकली थी, और वो पाँच साल का फेलियर ना बता के उसे अपना सक्सेस बता देते हैं। यानी इतना बड़ा साफ साफ सफेद झूठ कौन बोल सकता है कि आप एक बात बताइए, जो एक तो आपको इस बात का दुख नहीं हो रहा कि पाँच साल हो चुके हैं वैकेंसी नहीं दी, आपका दुख होना चाहिए कि यार एक तो हमने पाँच साल से वैकेंसी नहीं दी, कहीं जाके मुंह छुपाएं, मुंह छुपाने की जगह आप खुले में आकर बोलते हो कि भाई साहब आपको 2023 में दो लाख वैकेंसी दी है।
बिल्कुल।
नहीं तो आंदोलन होगा, हम बता रहे हैं, होगा आंदोलन, हम बता रहे हैं।
आंदोलन होगा?
पहले भी, पहले भी हमने जो है रेलवे के बच्चों के लिए आवाज उठाई है, और अगर अब की बार वैकेंसी नहीं दी तो आंदोलन कर देंगे टीचर शिक्षक एक साथ मिलकर जो है।
कैसा आंदोलन होगा? अच्छा, फिजिकल होगा या ट्विटर पे होगा?
महाकाल का हर तरह से जैसा भी होगा, जैसा बच्चे को सपोर्ट चाहिएगा वैसे सपोर्ट के लिए धाम सर हमेशा तैयार है महाकाल के आशीर्वाद से, छोड़ेंगे नहीं बिल्कुल, जब तक तोड़ेंगे नहीं।
जब तक। नमस्कार दोस्तों, अभी हम लोग पहुंच चुके हैं महाकाल के दरबार में। समझ ही सकते हैं, देख सकते हैं महाकाल के दरबार में, मतलब धांसू सर के दरबार में, आप समझ ही रहे हैं। और राहुल देसवाल सर यहाँ, राहुल देसवाल सर मैथ के दोनों टीचर और दोनों दिग्गज, अपने अपने सब्जेक्ट, मतलब मैथ एक ही सब्जेक्ट, अपने अपने दो नहीं, एक ही, एक ही सब्जेक्ट के दो दिग्गज और एक साथ एक फ्रेम में। तो आप सोच सकते हैं वीडियो कितना मजेदार होना, होने वाला है। और वीडियो है railway vacancy के ऊपर, क्योंकि रेलवे के छात्र काफी परेशान चल रहे हैं। कभी भी कोई वैकेंसी आती है, पांच साल, छह साल, चार साल, इससे कम नहीं चलती है, प्रक्रिया चलते रहती है। बाकी रेल मंत्री जी का भी कहना है कि यह सतत प्रक्रिया है, चलते रहती है। अब जरा सोचिए कि चार साल वैकेंसी नहीं आएगी, पांच साल वैकेंसी नहीं आएगी, तो क्या किसी स्टूडेंट का एज बचेगा, एज खत्म हो जाए? काफी परेशान चल रहे हैं छात्र। इस मुद्दे पर पूरी बात करेंगे। सबसे पहले सर स्वागत है आपका।
नहीं, बहुत बहुत धन्यवाद रवि। सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद अदा करता हूं कि आपने बहुत दिन से हम ये प्लान कर रहे थे कि वैकेंसी नहीं आ रही है, क्या करें, तो वाकई में बहुत दुख है इस बात को लेके।
बिल्कुल बिल्कुल।
और क्योंकि रेलवे के लिए जब भी हमने देखा है वैकेंसी के लिए धर्मा वैकेंसी के लिए प्रदर्शन करना पड़ता है, ट्विटर कैंपेन चलाना पड़ता है, उसके बाद फिर एग्ज़ाम के लिए, फिर उसके लिए एग्ज़ाम के लिए आंदोलन करो, फिर एग्ज़ाम के बाद रिजल्ट के लिए आंदोलन करो, तो system इतना ख़राब हो गया है कि मेरे को ये समझ में नहीं आया कि रेल मंत्री इस बारे में बिल्कुल क्यों नहीं देखते हैं कि बच्चे जो बिहार के हैं या गाँव के जो बच्चे होते हैं, इस वैकेंसी का सबसे ज़्यादा इंतज़ार किया जाता है, इस वैकेंसी का इंतज़ार किया जाता है, इतना मेहनत करते हैं और उसके बाद इसमें इतनी देरी कर दी जाती है, तो ये बहुत ही खेद की बात है। बाकी राहुल सर इसके बारे में पूरी डिटेल्स देंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। एक करोड़ जब रेलवे की वैकेंसी आती है तो एक एक करोड़ लोग फॉर्म भरते हैं, सोच सकते हैं। पैसा भी अच्छा खासा लिया जाता है, एग्जाम देने के बाद पैसा कुछ वापस किया जाता है, लेकिन एक एक करोड़ लोग फॉर्म भरते हैं और प्रक्रिया जो है पांच साल चलती है। क्या कुछ कहेंगे सर?
आ, इस पे यार दो दिक्कत क्या है ना, आप एक नॉर्मल सी बात समझो यार, 2019 के अंदर फॉर्म निकलते हैं, सम, अब 2019 के बाद अब आकर अभी भी प्रॉपर तरीके से सब बच्चों की ज्वाइनिंग नहीं हुई है, कुछ का ऐसा ही 2024 तक खींच देंगे।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल नहीं हुई है। हम्म
अब एक बात नॉर्मल सी आप समझिए कि आज कोई बच्चा, या मैं ही समझ लो, मैं दसवीं में पढ़ता हूँ और मैं दसवीं में फेल हो जाऊँ, मान लो हम पास होने वालों की बात नहीं कर रहे, अभी हम फेल होने की बात कर रहे हैं, क्योंकि एक करोड़ से ज़्यादा बच्चों ने फॉर्म भरे, ज्वाइनिंग तो सिर्फ एक लाख को मिलेगी, बचे हुए जो बच्चे हैं तैयारी उन्होंने भी करी है, और ऐसा नहीं कि उन्होंने कम तैयारी करी है, वो दो तीन चार पाँच नंबरों से रह गए होंगे, यानी उनमें इतनी क्षमता है कि वो चार पाँच महीने पढ़कर उस लेवल पर उतनी बुद्धि हो जाएगी कि हाँ वो फिर एग्जाम पास कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
अब आप समझिए कि मैं अगर दसवीं पढ़ रहा हूँ और दसवीं में मेरे को तैंतीस नंबर चाहिए सौ में से, और गलती से मेरे बत्तीस आ जाएँ तो, तो मैं फेल हो गया, तो मेरे को कहीं ना कहीं सरकार द्वारा मौका देती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
और पूरे दसवीं की बात करूँ तो सेंटर पूरे इंडिया में इतने सारी जनसंख्या का एक साथ एग्जाम कराती है, तो जब वो उसी तीन एक महीने में दोबारा से मतलब एग्ज़ाम करा लेते हैं बच्चों का, तो क्यों हमारी सरकार सिर्फ रेलवे वाले बच्चों को हर साल एग्ज़ाम, हर साल फॉर्म नहीं निकाल पा रही? 2019 के बाद जिस बच्चे ने 2019 पूरे साल तैयारी करी, यानी वो इस लेवल पर बन चुका है कि वो मतलब हर बच्चे का होना चाहिए कि
अब वैकेंसी आए तो कहीं ना कहीं रिज़ल्ट हो सकता है।
हाँ, कि कहीं ना कहीं एक साल में एक बार नहीं पांच बार वैकेंसी आनी चाहिए थी, जिससे कि हर वो जो बच्चा तैयारी कर रहा है, हर बच्चा तीन से चार बार कम से कम मौका मिले। भाई बच्चे को अपने ऊपर अफसोस ना रहे कि यार उसको ये नहीं लगना चाहिए सरकार की वजह से मैं रह गया, उसे लगना चाहिए कि अगर रह गया हूँ तो मुझ में ही कमी थी। पर आज वो सरकार यानी हमारा जो देश चला रही है सरकार, उससे नाराज है, और कहीं ना कहीं यार उसके प्रति हमेशा प्यार रहना चाहिए, तभी देश आगे बढ़ता है जब घर में सब एकजुट रहते हैं। दूसरी चीज़ मैं ये कहना चाहूँगा जो बहुत गलत लगती है रेलवे वालों की, और ये मैं साफ-साफ उनसे कहना चाहूँगा और इस पर आपको गौर करना होगा, या तो आप ऊपर तक इन बातों को नहीं पहुँचाते जो हमारे रेलवे मंत्री जी हैं उन तक, क्योंकि कहीं ना कहीं जो ऊपर बैठा होता है वो इतना समझदार व्यक्ति होता है, वो सबकी दिक्कतों को देखता है तभी वो इस लेवल पर है, या तो नीचे वाले इन बातों को घुमा रहे हैं। एक बात बताइए, ये रोज न्यूज़पेपर में छाप देते हैं कि भाई साहब हमने दो लाख वैकेंसी अभी दी है, किसमें रोजगार मिला में दो लाख वैकेंसी, वो इतनी जिद में बोलते हैं, ऐसे लगता है जैसे बहुत बड़ा सच है कि कल ही तो इन्होंने दिए हैं, पर वो उसमें ये नहीं लिखते, वो ये लिखते हैं 2023 में हमने दो लाख वैकेंसी दी, पर वो ये क्यों नहीं लिखते 2023 में जो दी है वो 2019 में निकली थी, और वो पाँच साल का फेलियर ना बता के उसे अपना सक्सेस बता देते हैं। यानी इतना बड़ा साफ साफ सफेद झूठ कौन बोल सकता है कि आप एक बात बताइए, जो एक तो आपको इस बात का दुख नहीं हो रहा कि पाँच साल हो चुके हैं वैकेंसी नहीं दी, आपका दुख होना चाहिए कि यार एक तो हमने पाँच साल से वैकेंसी नहीं दी, कहीं जाके मुंह छुपाएं, मुंह छुपाने की जगह आप खुले में आकर बोलते हो कि भाई साहब आपको 2023 में दो लाख वैकेंसी दी है। इससे क्या जाहिर होता है, इतना बड़ा देश, इतनी बड़ी डेमोक्रेटिक कंट्री हमारी, जिस पर हर बच्चा, हमारा बच्चा क्या आप पे तो भरोसा करता है, और आज आप इस तरह की बातें करोगे तो बच्चे को क्या फील होगा कि यार हमारे देश में इस तरह की चीज़ें होती हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
तो
जब भी जब भी चुनाव की बात आती है तो एक ही मुद्दा रहता है मतलब रोज़गार का, कि हम देंगे दो लाख, दो करोड़ तो एक करोड़ हम देंगे पचास लाख रोज़गार।
और रोजगार पर बात होती है, इलेक्शन में होती है, लेकिन इलेक्शन जीतने के बाद क्या कुछ होता है वैकेंसी के नाम पर आप लोग खुद ही समझ रहे हैं। 2019 के बाद रेलवे में एक भी वैकेंसी देखने को नहीं मिला है जो जिसमें कुछ अच्छे खासे पद हों। छोटे मोटे वैकेंसी की मैं बात नहीं कर रहा। और रेलवे के जो स्टूडेंट हैं, करोड़ों छात्र वेट कर बड़ा नियोक्ता है जिसमें सबसे ज्यादा एम्प्लॉय है, सबसे ज्यादा जो जॉब क्रिएटर है वो है हमारा रेलवे। और रेलवे लाखों बच्चों को जॉब दे सकता है। अभी भी कुछ दिन पहले खबर सुने होंगे आप लोग कि 2.4 लैक्स वैकेंसी वैकेंट है, आने वाली थी, लेकिन अभी तक उस पर भी कोई क्लियरेंस नहीं है। और सर जैसे एसएससी है, एसएससी में एक एग्जाम कैलेंडर है सर कि इस दिन वैकेंसी आएगी, इस दिन उसका एग्जाम होगा, इस दिन फॉर्म अप्लाई होगा और इस दिन रिजल्ट दिए जाएंगे। क्या रेलवे में एग्जाम कैलेंडर इतना दिन से मांग किया जा रहा है सर छात्रों के द्वारा, एग्जाम कैलेंडर क्यों नहीं दिया जा रहा है?
ये बिल्कुल
बीपीएससी शिक्षक भर्ती के लिए एक्सक्लूसिव बैच आ चुका है, जिसमें six to eight, nine, ten और इलेवन ट्वेल्थ सभी के लिए कंप्लीट बैच उपलब्ध है। जीएस के साथ सब्जेक्ट भी उपलब्ध है। तो अगर आप इसकी तैयारी कर रहे हैं तो ऑफिसर्स अकेडमी के साथ जुड़िए, हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए और ऑफर का लाभ उठाइए। सिर्फ नौ सौ निन्यानवे रुपए में सभी विषय, सब्जेक्ट सब कुछ उपलब्ध है नौ सौ निन्यानवे रुपए में। दिए गए नंबर पर संपर्क करें और ऑफिसर्स अकेडमी को ऐप को डाउनलोड करें। बहुत बहुत धन्यवाद।
आपने बहुत बढ़िया बात कही और इस बात के लिए हम ये कहते हैं कि अब की बार मेरे को ऐसा लग रहा है कि कंपेन इसके लिए चलाना पड़ेगा कि भाई हाँ कि भाई एग्ज़ाम कैलेंडर के लिए कि अगर एसएससी एग्ज़ाम कैलेंडर दे सकती है, यूपीएससी एग्ज़ाम कैलेंडर दे सकती है एग्ज़ाम का, तो रेलवे क्यों नहीं दे सकती।
फॉर एग्जाम कैलेंडर।
और सबसे बड़ा जो दुख है जो मुझे लगता है रवि जी कि सबसे बड़ा दुख बच्चों के लिए मेरे दिल में ये है, और ये मेरे नहीं हर शिक्षक के दिल में दुख है कि एक बात बताइए, अगर पाँच पाँच दस दस साल में वैकेंसी रेलवे निकालेगी तो जो बच्चों की जो एज होती है, गवर्नमेंट जॉब की एक उम्र होती है, उस उम्र के बाद ना तो बच्चे कभी अप्लाई कर सकता है ना उसको सरकारी नौकरी मिल सकती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
प्राइवेट नौकरी तो पूरी ज़िंदगी की होती है। तो एक बात बताइए, अगर चार चार पाँच पाँच साल में वैकेंसी निकली, किसी बच्चे की उम्र अगर अट्ठाईस साल या उनतीस साल है और तीस साल तक,
और एक सर पढ़ने की एक जुनून होती है सर, एक एज होती है।
देखो एक एक पेशेंस भी होता है कि मैं मैं गवर्नमेंट जॉब की तैयारी में जब मैं लगा था तो मैंने देखा था 2013 का एग्जामिनेशन, एसएससी का एग्जामिनेशन हुआ था, एग्जामिनेशन दिया और उसके बाद वो एग्ज़ाम दो तीन बार कैंसिलेशन हुआ, वो लीक हुआ, फिर कैंसिल हुआ, लीक हुआ, कैंसिल हुआ, तो अंदर से मन मर जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
और मेरा बिल्कुल मन ये मर गया कि मन कि भाई ये जो डिपार्टमेंट है बिल्कुल एकदम करप्ट है, और यहाँ पे मेरे को ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल यहाँ दिली इच्छा जो अंदर से जब मन मर जाए ना किसी विद्यार्थी का, तो फिर उसकी इच्छा नहीं होती, फिर हमने टीचिंग लाइन को ही चूज किया, उसमें आगे बढ़ते चले गए।
बिल्कुल। एक साल इंतजार किया, दो साल इंतजार किया, तीन साल इंतजार किया, अब आएगी वैकेंसी, अब आएगी वैकेंसी, सरकारें बदल जाएंगी लेकिन वैकेंसियां नहीं देखने को मिलेंगी।
करते करते
ये हालत है रेलवे की। लेकिन सर जिस तरह से कहा जा रहा है कि चुनाव बेस्ड हो चुकी है, 2019 में इलेक्शन था, वैकेंसी आई थी, 2024 में इलेक्शन है, लेकिन 2023 बीतने का है, वैकेंसी देखने को नहीं मिली। क्या उम्मीद है आ जाएगी वैकेंसी?
देखो अभी जो वैकेंसी का मुद्दा है तो एक वैकेंसी के बारे में अभी अभी कल ही नोटिफिकेशन आया कि जो आरपीएफ की है कि आरपीएफ के लिए जैसे कि यूपी पुलिस के लिए टेंडर पास हुआ है, आरपीएफ के लिए भी टेंडर पास हुआ है कि भाई कौन कौन सी कंपनी इसको वो कराएगी, उसके लिए जल्द ही एक वो निकालते हैं, ये टेंडर पास करते हैं भाई कौन सी कंपनी इस एग्जाम को कंडक्ट कराएगी।
हम्म हम्म।
जैसे टीसीएस अक्सर कराती है तो कौन सी कंपनी कराने वाली है, तो ये इन्होंने निकाल दिया, नोटिस निकाल दिया, कुछ दिन में ये टेंडर भी निकल जाएगा।
कंडक्ट करेगी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो आरपीएफ सबसे, हाँ आरपीएफ में कहीं ना कहीं दस हज़ार एक मिनिमम जो आज से डेढ़ दो साल पहले, हाँ।
और वैकेंसी भी देखने को मिल सकती है। सुनने में आ रहा है कि दिवाली में लगभग साठ सत्तर हजार एएलपी की वैकेंसी आने वाली।
सर देखिए, ये सुनने में बहुत समय से आ रहा है और इसके ऊपर सबसे पहले एएलपी की आएंगे भी, पर आरपीएफ की हंड्रेड परसेंट आ रही है और एएलपी की भी आएंगे। पर मुद्दा यह है कि बच्चा भी तब विश्वास करेगा जब वो आ जाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
बच्चा भी बहुत बार हम वीडियो बनाए थे, बच्चा भी बहुत बार टीचरों से भी गुस्सा हो जाता है कि देखिए हम वो बात बता रहे होते हैं जो न्यूज़पेपर में है।
बिल्कुल बिल्कुल। और टीचर खुद भी खुद भी चिढ़ चुके हैं छात्रों से झूठ बोलते बोलते। एक ही अभी आप देखे होंगे एक एमपी के शिक्षक हैं, कह रहे हैं कि कुत्ते बिल्ली को वोट दे देना लेकिन इस सरकार को वोट मत देना, ऐसा कुछ कमेंट था उनका। अभी हाल ही में अवध ओझा सर ने बोल दिया कि मुगल सल्तनत को तो खत्म ही कर दिया सिलेबस से, अब मोदी जी को क्राउन पहन लेना चाहिए और मोदी डायनेस्टी का शुरुआत कर देना चाहिए। ये सब मतलब जो भी टीचर है एक उम्मीद रहता है।
देखिए मैं ये हाँ मैं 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 ये कहना चाहूँगा कि एक्चुअली क्या है कि छात्रों को 2024 में इलेक्शन है और ये हिंदुस्तान के अंदर अगर सबसे ज़्यादा गर्माहट वो पॉलिटिक्स के अंदर होती है, वो कभी काम नहीं करती है पाँच साल, और जब इलेक्शन का टाइम आता है तब वो सारे काम करती है, सारी वैकेंसीज को निकालती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैं दावे के साथ ठोक के कह सकता हूँ कि रेलवे की वैकेंसी 2024 में इलेक्शन है, उससे पहले पहले वैकेंसी आएंगी, मोदी जी बिल्कुल क्रिएट करेंगे, जिससे कि उसका जो चुनाव है 2024 में उसको जीता जाए।
आएगी।
तो 100 परसेंट में छात्रों से मेरा तो मैसेज यही रहेगा कि कम से कम वो तैयारी में बने रहें, मेहनत करते रहें, क्योंकि इलेक्शन जब आता है तो वैकेंसी 100 परसेंट दी जाती है।
हाँ।
एक बात मैं, एक बात मैं कहना चाहूँगा, आप मोदी जी वैकेंसी दीजिए बच्चों को और हम बच्चों से कहेंगे कि आपको जीता है।
बिल्कुल।
हम तो कहते हैं कि आप ही हर साल आओ, पर आप एक बार वैकेंसी दें।
मतलब जो वैकेंसी देगा उसको वोट।
हाँ हाँ, हम तो चाहते तो मोदी जी अपने बहुत सारी जगह अच्छा काम कर रहे हैं, पर और सारी फील्ड की जगह जो यूथ है, जो कल को देश को संभालने वाला है भाई, जो हमसे अब जो बाद में आएंगे वो और ज़्यादा होशियार बच्चे हैं, पर
अच्छा। बिल्कुल बिल्कुल। और वैकेंसी आप किसी एक को नहीं दे रहे हैं। एक वैकेंसी में अगर एक लड़का सेलेक्ट होता है तो पूरा परिवार उससे इफेक्ट होता है, पूरा समाज इफेक्टेड होता है, क्योंकि एक सरकारी गवर्नमेंट एक अलग ही चीज होती है। आज भी बिहार हो, यूपी हो या कोई भी स्टेट हो, लड़के की जो फर्स्ट चॉइस है वो वो सेंट्रल जॉब की है और एक वैकेंसी की उम्मीद लगाए अभी भी पांच साल बीत रहे हैं छात्रों का।
दो शब्द में दो शब्द में बोलना चाहता हूँ कि आज आपने मौका दिया है तो मेरा दिल भी था और और आपने जब ये सेशन दे ही दिया तो मैं खुल के बोलना चाहता हूँ, और आप जानते हुए मैं बिल्कुल खुला एक स्वभाव वाला टीचर हूँ कि भैया मुझे ये समझ में नहीं आता कि मोदी जी जो है, जो बिहार में इतने हालात ख़राब हैं, बच्चे रेलवे की वैकेंसी नहीं आ रही हैं और बच्चों को जॉब नहीं मिल रही है, उनकी चिंता नहीं है, बॉर्डर पे कोई बच्चा शहीद हो जाता है उसकी टेंशन नहीं है, वहाँ पे जाके अभी पचहत्तर डे चैलेंज चल रहा है, कोई अंकित अंकित नाम का है, वो फिजिकल वो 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 चैलेंज दे रहा है, भाई उसके पास जाके वो मिलते हैं उससे कि भाई हमें कि भाई आपका जो पचहत्तर दिन का चैलेंज है वो क्या है, भाई उससे क्या मिल रहा है।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल सर। बिल्कुल बिल्कुल।
कुछ दिन पहले अभी बिग बॉस से एक यादव जी जीते हैं, वो कहते हैं system है system है, भाई साहब उस system से देश को क्या मिला?
बिल्कुल बिल्कुल।
उस system से देश को क्या मिला और छात्रों को क्या मिला? मेरा जो छात्र रेलवे का है वो आज भी बेरोजगार है चार पाँच साल से।
कहीं ना कहीं उनसे मिलने की ज़रूरत है।
उनसे मिलने की जरूरत है यार। हमारा मुख्यमंत्री, मैं हरियाणा से बिलोंग करता हूँ, मनोहर लाल खट्टर आए थे और उन्होंने उसको आके कहा कि भाई तुम्हारा तो system ही है और, और ऐसे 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 जो जो नव नवयुवक है मैं उनके लिए कुछ ना कुछ और प्लान करता हूँ, कुछ ना कुछ इनको सपोर्ट करो। अरे भैया उनको सपोर्ट करके क्या मिलेगा? सपोर्ट करना तो उन छात्रों को लेकर जो बेरोजगार है, सपोर्ट करना तो उन विद्यार्थियों को जो चार पाँच साल से वैकेंसी का वेट कर रहा है, तो सपोर्ट उनका करना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
मोदी जी को सपोर्ट, जो मैं कहता हूँ मुख्यमंत्री जो भी हर स्टेट के जो मुख्यमंत्री उनको सपोर्ट उन बेरोजगार बच्चों का करना चाहिए जिनका भविष्य खतरे में है, जो बेरोजगारी से जूझ रहे हैं, जिनका माँ बाप किसान है, जो रेहड़ी लगा रहा है, जो दुकान खोल रहा है, उनको मेहनत उनके लिए सोचना चाहिए। उसके लिए क्या सोचना? अरे देश के बॉर्डर पर जो शहीद हो जाता है उसके घर जाके उसको तसल्ली देना चाहिए, उसके लिए कुछ बोलना चाहिए। और जो बिग बॉस में आके system, अरे भैया कम से कम कुछ देश को क्या दे रहे हो, इस देश को क्या मिल रहा है, बच्चे को क्या मिल रहा है, युवा को क्या मिल रहा है। एक शिक्षक देशवाल जी मैं हूं या कोई भी शिक्षक जो है वो दिन रात मेहनत करता है उनके जीवन को बनाने के लिए, उनका कोई system नहीं है पर भैया उनका system चलता है। तो ईमानदारी के साथ कहता हूं कि अगर इस देश का भला तभी हो सकता है कि जब एक नेता अभिनेता कम से कम एक अध्यापक की तरह सोच लेके आए कि उस बच्चे के लिए जो बेचारा जो मेहनत कर रहा है, दिन रात एक कर रहा है, उसके लिए वैकेंसी टाइम से दे, टाइम से एग्जाम कंडक्ट करवाए, उसको जॉब दे महाकाल के आशीर्वाद से।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
नहीं तो आंदोलन होगा, हम बता रहे हैं, होगा आंदोलन, हम बता रहे हैं।
बिल्कुल। आंदोलन होगा?
पहले भी पहले भी हमने जो है रेलवे के बच्चों के लिए आवाज उठाई है और अगर अब की बार वैकेंसी नहीं दी तो आंदोलन कर देंगे टीचर शिक्षक एक साथ मिलकर जो है।
कैसा आंदोलन होगा? अच्छा फ़िज़िकल होगा या ट्विटर पे होगा?
महाकाल का हर तरह से जैसा भी होगा, जैसा बच्चे को सपोर्ट चाहिएगा वैसे सपोर्ट के लिए धाम सर हमेशा तैयार है महाकाल के आशीर्वाद से। छोड़ेंगे नहीं बिल्कुल, जब तक तोड़ेंगे नहीं, जब बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे जो है, जब तक वैकेंसी नहीं आएगा तब तक देंगे, हम बता रहे हैं।
जब तक जब तक वैकेंसी नहीं आएगा तब तक कंटिन्यू रहिएगा सर।
अगर बच्चे के हक के लिए अगर सरकार नहीं आएगी, बच्चे के हक के लिए अगर सपोर्ट नहीं देगी तो भैया हम बता रहे हैं हमारा भी system है महाकाल के आशीर्वाद से, दिखा देंगे, तांडव कर देंगे एकदम जो है।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल, अगर वोट बैंक की ही राजनीति आप करते हैं तो अगर आप एक छात्र को रोज़गार देते हैं तो उसके पूरे परिवार का, समाज का वोट कहीं ना कहीं आपको जाता है। तो कृपया करके इस चीज़ पर बिल्कुल बिल्कुल।
एक एक बात मैं भी कहना चाहूँगा, यहाँ पर जो कमी है हम सिर्फ सरकार की नहीं मान सकते, क्यों? यहाँ पे बच्चों की भी कमी है।
हम्म।
टीचर पढ़ा रहा है, टीचर को सिर्फ वो दो मिनट देखता है, यूट्यूब में एक फंक्शन होता है उससे पता लग जाता है, हर टीचर से मैं बात करता हूँ।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
बट वहीं system system system, भाई उसकी गाड़ी से तेरे घर में गाड़ी आ रही है नहीं, उसने जहाज खरीद ले तेरे घर में जहाज आ जाएगा नहीं, पढ़ाई तुम करोगे तभी तुम्हारा नाम होगा, तुम्हारे घर में रो-, रोजी रोटी आएगी, मतलब हर चीज़ तुम्हारे पढ़ने से चलेगी। पर नहीं, तुम्हें पढ़ना नहीं है, तुम्हें क्या देखना है system. तो सरकार भी क्या करे, उन system को अपने साथ लेके खड़ी हो जाती है कि भाई वोट तो उन्हीं से मिलना है। तो system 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 करने की जगह अपने system को बनाओ।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये system आज के आज पैदा हुए हैं, कल खत्म हो जाएंगे।
बिल्कुल, और जैसा कि
आपको अपना घर चलाना है तो आपको मेहनत करनी होगी, और इन लोगों पर जब कम ध्यान दोगे तो सरकार को लगेगा कि यार इन लोगों पर कम ध्यान दिया जा रहा है, हमें कुछ और करना चाहिए, तो वो आपकी तरफ बढ़ेंगे, फिर उन्हें रोजगार ही मिलेगा एक मुद्दा, तब जाके उन्हें क्या मिलेगा, कहीं ना कहीं जीत मिलेगी। और जो अगर आप इन सबको बॉयकॉट कर दो ना, जितना ही फालतू आलतू फालतू यूट्यूब पर जो भी है अड़ंगा पड़ंगा है, उसके बाद आपकी ही तरफ सिर्फ फेस हो जाएगा। अभी हमने ट्विटर कैंपेन चलाया था सर, ट्विटर कैंपेन चलाया, हर टीचर ने कहा बच्चों से, बच्चों ट्विटर कैंपेन है, आ जाओ वैकेंसी के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
बच्चे क्या कह रहे हैं, अरे सर यही फालतू चीज़ करते रहते हो। और वहीं अभी एक वो system है, अभी आ जाए गाइस मैं यहाँ पे आ रहा हूँ, एक एक लाख बच्चा इकट्ठा हो रहा है, इतना
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
नहीं, मैं एक चीज़ मैं और बोलना चाहूँगा बच्चों से, मेरा ये विनम्र निवेदन है कि भैया जब आपका वक्त बुरा चलता है, इसमें कोई दो राय नहीं, जब वैकेंसी नहीं थी, जब रिजल्ट नहीं दे रहा था जो है रेलवे जो है, तो उसके लिए आप टीचरों से गुहार लगाते हो, वो system तब कहाँ रह जाते हैं, तब वो यूट्यूबर्स कहाँ रह जाते हैं?
फालतू टाइम है इन पे।
कभी उन, कभी उन यूट्यूबर्स ने क्या कहते हैं ये कैरियर बनाती है, ये फुकरा इंसान है, भैया वो जो यूट्यूबर्स हैं जिनके बारे में गुणगान होता है, भैया वो कोई एक भी इंसान जिनके पास करोड़ों सब्सक्राइबर हैं, ten ten million, twenty twenty million subscriber है, एक भी इंसान अगर आपके सपोर्ट में बेटा आया हो तो तब सपोर्ट
हाँ तब कोई नहीं बोलता इनमें से।
छात्रों के बिल्कुल।
में, तब छात्रों के सपोर्ट में कौन आता है? तब छात्रों के सपोर्ट में ये मास्टर आते हैं, ये मेहनत करते हैं आपके लिए। जब आपकी वैकेंसी नहीं आती तब आपके लिए आंदोलन करते हैं, जब आपको रिजल्ट नहीं मिलता तब आंदोलन करते हैं, और जब आपका कैलेंडर आउट नहीं उसके लिए आंदोलन करते हैं। हर तरह से आपके लिए झटते जुड़े। अगर जिंदगी में कभी सपोर्ट करना है तो अध्यापकों को करो, उनको सपोर्ट करने से क्या मिल रहा है? उनका तो अपना system बन रहा है भाई, वो तो अपना जिंदगी जी रहे हैं, पर तुम्हारा जिंदगी क्या हो रहा है?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। तो जैसा कि आप लोग देख रहे थे, कहीं ना कहीं एक गुस्सा साफ धासु सर में भी और राहुल देशवाल सर भी में भी झलक रहा है railway vacancy को लेकर। और जिस तरह से रेलवे के छात्रों के साथ सरकार कर रही है या जो भी आयोग कर रही है या रेलवे भर्ती बोर्ड कर रही है, जो भी लोग कर रहे होंगे, काफी गंदा मतलब एकदम रॉन्ग पॉलिटिक्स जिसको डर्टी पॉलिटिक्स बोलते हैं, वो चल रही है। सर एक वैकेंसी छात्रों के नाम दीजिए जिसमें साठ हजार, सत्तर हजार, हम कह रहे हैं साठ हजार की भी जरूरत नहीं है। अगर हर साल आप पांच हजार, दस हजार ही वैकेंसी निकालो तो एक बार में साठ हजार और एक लाख देने की जरूरत ही नहीं है। एक बार में एक रेलवे कैलेंडर जारी हो, और इसकी मांग छात्र काफी दिनों से कर रहे हैं कि रेलवे कैलेंडर जारी कर दिया जाए, इतना वैकेंसी एक साल में देंगे, इस देंगे, इतना दिन एग्जाम चलेगा, इस दिन रिजल्ट आएगा और इस दिन आपकी ज्वाइनिंग होगी।
बहुत दिनों से
एक कैलेंडर जारी कर दिया जाए और उसके अनुसार कुछ कम ही वैकेंसी हो लेकिन कंटिन्यू रहे। तो बाकी आप क्या कुछ सोच रहे हैं, जैसे कि दोनों सर का एग्रेशन देख रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, कोई भी टीचर सर हो,
एक
बारह बारह घंटे की क्लासेस जो है।
धासु सर हो या कोई भी सर हो, बार बार एक आस दिलाते हैं कि अब वैकेंसी आएगी, अब वैकेंसी, वैकेंसी का नहीं आना एक कहीं ना कहीं फेलुअर है हमारे सरकार की, रेलवे भर्ती आयोग की, भर्ती बोर्ड की, जिसकी भी मान लीजिए। बाकी अगर आप भी रेलवे की तैयारी कर रहे हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं तो इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, railway vacancy को लेकर आप क्या कुछ, कुछ सोच रहे हैं, मोदी गवर्नमेंट को लेकर आप क्या कुछ सोच रहे हैं, अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर रखिएगा। आप देख रहे हैं KABIL News। जय हिंद।
जय हिंद।